ध्वनि का परावर्तन, Reflection of sound और उसके नियमों पर बात करेंगे। क्लास 9th science. क्या है ध्वनि का परावर्तन? जैसे अगर हम किसी रबर की गेंद को दीवार पर मारें तो क्या होगा? वो टकराकर लौट आएगी। इसी तरह ध्वनि भी जब किसी ठोस की सतह पर या द्रव की सतह से टकराती है तो वो टकराकर वापस क्या होती है? लौट आती है। और ध्वनि का ये जो परावर्तन है ये बिल्कुल लगभग लगभग प्रकाश के परावर्तन की तरह ही है। हम या तो एक लकड़ी की मेज ले लें और उस मेज को दीवार के सहारे लगा दें, या कोई हम एक कार्डबोर्ड ले लें और उसके सामने एक हार्ड प्लाई इस तरीके से हार्ड प्लाईवुड लगा दें। तो यहाँ आप कार्डबोर्ड ले सकते हैं इस तरीके से और इसके सामने एक खड़ा करके आप एक हार्ड प्लाईवुड लगा दीजिएगा। अब आप क्या करेंगे कि इस बेस के ऊपर यहाँ आप एक चांदा लगा दीजिएगा, डी जिसको आप कहते हैं, और एक लकड़ी का जो पार्टीशन है जिसको आप कह रहे हैं सॉफ्ट वुड, नर्म लकड़ी का एक पार्टीशन आप यहाँ दे दीजिएगा। तो आपने एक हार्ड प्लाईवुड लगाया, फिर एक सॉफ्ट वुड का या नर्म लकड़ी का एक पार्टीशन लगा दिया। वैसे पार्टीशन ज़रूरी तो नहीं है, पर अभिलंब हमारा यह है, ये हमारा अभिलंब रहेगा। इसको जानने के लिए अगर आप ये सॉफ्ट वुड का पार्टीशन लगाते हैं तो ये दिखाई अच्छा देगा। अब हमें क्या करना है, इस तरीके से हमें कार्डबोर्ड की एक नली इस तरफ और कार्डबोर्ड की एक नली इस तरफ, दोनों तरफ एक एक नलियाँ कार्डबोर्ड की बनाना है या लेना है। तो या तो हम कागज़ से वो नलियाँ तैयार कर लें, हार्ड कागज़ से, या कार्डबोर्ड की नलियाँ इस तरीके से हमको तैयार भी मिल सकती है। तो कार्डबोर्ड की दो नलियों को हम इस तरीके से लगा देंगे और लगाने के बाद हम देखेंगे एक तरफ कार्डबोर्ड की नली के एक घड़ी रख देते हैं और दूसरी तरफ से हम उसको सुनने का प्रयास करेंगे। तो एक तरफ रहेगी अलार्म घड़ी और एक तरफ रहेंगे हम, जिसको हम प्रेक्षक या श्रोता कह रहे हैं। अब आप क्या करेंगे, इस अलार्म घड़ी से अलार्म sound को ध्वनि उत्पन्न होगी और ये ध्वनि इस कार्डबोर्ड की नली से होकर जाएगी और इस हार्ड प्लाईवुड या दीवार से टकराकर इस कार्डबोर्ड की दूसरी नली से प्रेक्षक या श्रोता के कान में आएगी। तो ये ध्वनि हमें लगातार सुनते रहना है और इस कार्डबोर्ड की पोजीशंस को चेंज करना है। इस कार्डबोर्ड नली की पोजीशंस को, दोनों नलियों की पोजीशन को लगातार चेंज करते जाइए। तो एक समय ऐसा आएगा जब ये अलार्म घड़ी की जो ध्वनि है ये श्रोता को स्पष्ट रूप से सुनाई देगी।
और इस समय हम कहेंगे कि ये जो ध्वनि का परावर्तन है ये संपूर्ण रूप से पूरा हुआ और इस समय ध्वनि के परावर्तन से संबंधित नियमों को भी हम समझ पाएंगे। तो देखिए कैसे होगा, इस तरीके से देखिए ये ध्वनि विक्षोभ के रूप में आगे बढ़ती है, तो ये, ये यूं समझिए कि ध्वनि गमन कर रही है और ये ध्वनि के आपतित होने की दिशा है। अब क्या है, ध्वनि क्या होगी, अब परावर्तित होगी, तो ये आपकी हो गई ध्वनि के परावर्तित होने की दिशा। तो ये ध्वनि के परावर्तित होने की दिशा हो गई। ये देखिए ध्वनि के आपतित होने की दिशा, ये अलार्म घड़ी बजी और ये यहाँ से हार्ड प्लाईवुड से ये, अ, ध्वनि टकराकर ठीक वैसे ही रिबाउंड हो गई जैसे रबर की गेंद हुई, और ये ध्वनि के परावर्तित होने की दिशा है। यहाँ प्रेक्षक या श्रोता ने उसे स्पष्ट रूप से सुन लिया है और इसको हम कह सकते हैं सॉफ्टवुड को हमारा अभिलंब है, तो ये दिखाई भी अच्छा देगा और हमें एक अच्छी समझ भी प्रदान करेगा। तो ये हमारा अभिलंब हो जाएगा और ये ध्वनि के आपतित होने की दिशा हो जाएगी और यह हमारे ध्वनि के परावर्तित होने की दिशा हो गई। तो प्रकाश की भांति हम कह सकते हैं कि ध्वनि भी किसी ठोस या द्रव की सतह से क्या होती है, परावर्तित होती है, जैसे कि प्रकाश परावर्तित होता है। अब इस परावर्तन के क्या नियम हैं, तो ध्यान रखिएगा ध्वनि के परावर्तन के नियम भी वैसे ही हैं जैसे प्रकाश के परावर्तन के नियम हैं। पर मैं सरल भाषा में अगर आप इसको बत-, इसको बताऊं तो आप एक तरीके से स्टार्ट करेंगे यहाँ से। तो ये है इस परावर्तक सतह के ऊपर खींचा गया अभिलंब। तो परावर्तक सतह पर खींचे गए अभिलंब और ध्वनि के आपतन होने की दिशा, ये एक बात हो गई। देखिए समझिए, परावर्तक सतह पर खींचे गए अभिलंब और ध्वनि के आपतन होने की दिशा और ध्वनि के परावर्तन होने की दिशा, मतलब आपको परावर्तक सतह पर खींचे गए अभिलंब के साथ ध्वनि के आपतन होने की दिशा का कोण भी निकालना है और ध्वनि के परावर्तन होने की दिशा का कोण भी निकालना है। मतलब अब देखिए ये वाला कौन सा हो गया, परावर्तक सतह पर खींचा गया अभिलंब और ध्वनि के आपतन होने की दिशा के बीच का कोण है, इसको हम कह रहे हैं थीटा। ठीक है, सपोज एक, अ, 35 डिग्री है या इसको 37 डिग्री 35 डिग्री जो भी आप मानते हैं ये है, और ये ध्वनि के परावर्तित होने की दिशा और परावर्तक सतह पर जो खींचा गया अभिलंब है उसके बीच का कोण है। तो हम ये पाते हैं कि जब स्पष्ट ध्वनि सुनाई देती है परावर्तन के पश्चात तो ये दोनों एंगल बराबर होते हैं। अगर ये 35 है तो ये भी 35 है, 37 है तो ये भी 37, ये 40 है तो ये भी 40 डिग्री होगा। मतलब परावर्तक सतह पर खींचे गए अभिलंब और ध्वनि के आपतन होने की दिशा, देखिए ये वाला परावर्तक सतह पर खींचे गए अभिलंब और ध्वनि के आपतन होने की दिशा तथा परावर्तन होने की दिशा के बीच में बने हुए कोण आपस में क्या होंगे? बराबर होंगे। मतलब इस अभिलंब के साथ ध्वनि के आपतन होने की दिशा का जो कोण है वही इस अभिलंब के साथ ध्वनि के परावर्तन होने की दिशा के कोण के क्या होगा? बराबर होगा। मतलब आपतन कोण का मान परावर्तन कोण के मान के बराबर होता है। और दूसरा, ये जो तीनों दिशाएँ हैं, कौन सी? ध्वनि के आपतित होने की दिशा और ध्वनि के परावर्तित होने की दिशा और अभिलंब, ये तीनों क्या होते हैं? एक ही तल के अंदर होते हैं। तो इस तरीके से हम ध्वनि के परावर्तन के नियमों को भी समझ सकते हैं और प्रैक्टिकल वे में इस तरीके का डिज़ाइन आप तैयार करके इस परावर्तन को समझ सकते हैं। बच्चे कुछ और तरीके से भी ध्वनि के परावर्तन के आ, जो क्रियात्मक मॉडल हैं वो बनाते हैं, चाहे वो इतने एक्यूरेट ना हो पर वो फिर भी उनके प्रयास सराहनीय माने जा सकते हैं। आप हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और लगातार जुड़ जुड़े रहिए। 500 से अधिक वीडियोस क्लास 9 से 12 तक के इस चैनल पर अपलोड हैं। और जैसा मैं अभी बात कर रहा था कि जो विद्यार्थी हैं वो भी इसको अपने स्तर पर बनाते हैं आ, किसी तरकीब से कि ये एक वो कार्डबोर्ड लगा देते हैं, यहाँ कुछ वो एक प्लाईवुड का कुछ लगा देते हैं, कुछ कभी कुछ सामग्री नहीं मिली तो उन्होंने यहाँ ग्लास भी लगा दिया, यहाँ रबर की नलियाँ ले ली, और इसका अध्ययन करने का वो लगातार क्या करते हैं, प्रयास करते हैं। तो हम आदर्श स्थितियों में न सही तो भी ध्वनि के परावर्तन को अपने स्तर पर उसका अध्ययन अवश्य हमें करना चाहिए। धन्यवाद।